Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter Dual Nature Of Radiation and Matter. और आज का जो लेक्चर है इसके अंदर में हमें जो टॉपिक डिस्कस करने हैं वो हैं, एक तो photocell के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, भूले भटके कभी क्वेश्चन आ जाए तो आप लोगों को पता रहना चाहिए, हालांकि नहीं पूछते हैं लेकिन फिर भी वाई टू टेक रिस्क। उसके बाद में हमारे पास में एक छोटा सा पॉइंट और है जिसको आप लोगों को थियोरेटिकली आपको एनसीईआरटी में मिलेगा, और वो है uncertainty principle के बारे में, Heisenberg's uncertainty principle. और लास्ट में आपको Davisson and Germer experiment है, उस पर वैसे न्यूमेरिकल नहीं बनता है लेकिन दिया है तो थोड़ा बहुत हम लोगों को उसमें पढ़ लेना चाहिए। सो, उसके बाद में कुछ छोटा मोटे फॉर्मूले, एक दो फॉर्मूले मैं आपको और कुछ बताता हूँ और चैप्टर को आज थियोरेटिकली फिनिश करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले आप लोगों को जो हेडिंग डालनी है वो डालनी है क्या, photocell से हम लोग स्टार्ट करेंगे। अब देखो यहां पर लिखा हुआ है photocell, क्या लिखा हुआ है, photocell. बेसिकली यदि मैं बात करूं तो photocell आपका क्या है कि एक फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के ऊपर बेस्ड एक एप्लीकेशन ही है, जहां पर हम लोग बोल सकते हैं ये कि इस प्रकार का डिवाइस है जहां पर लाइट के वेरिएशन के कारण, या मैं बोलूं लाइट की प्रॉपर्टीज में चेंज के कारण इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज में क्या आता है, चेंज आता है। अब देखो ये सारा बिल्कुल सिमिलर वे में है जैसा हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट में डिस्कस किया हुआ था। देखो आपने जो भी एक्सपेरिमेंट है, आपके हर्ट्ज का एक्सपेरिमेंट हो गया, लेनार्ड के ऑब्जर्वेशन हो गए, सबके लिए एक फिक्स पैटर्न था। ग्लास की ट्यूब थी, एमीटर प्लेट था, कलेक्टर प्लेट था, सबके लिए सब कुछ सेम था। कई लोगों को ऐसा हो सकता है कि सर पता नहीं ये तीन तीन बार क्यों पढ़ा है, लेकिन देखो जो है वो है। बिल्कुल वही बेसिस पर यहां पर एक डिवाइस डेवलप किया गया जिसे बोला गया है photocell. अब इसके लिए देखो ये आपके पास में डायग्राम है, एनसीईआरटी के अंदर में भी आपको यही सेम डायग्राम मिलेगा, ठीक है। अब इसमें क्या हो रहा है, ये देखो ये है यहां पर एक इवैक्यूएटेड ग्लास चेंबर है, ठीक है। यहां पर एक कलेक्टर प्लेट है, मेटल की प्लेट होगी, ठीक है। यहां पर एक सी करके लिखा है जो है आपकी एमीटर प्लेट। अब बेसिकली ये कैसी है, हाफ सिलेंड्रिकल टाइप की प्लेट है, मतलब जिसको आ, क्या बोलते हैं, ऐसा शेप मान के चलो, देखो ऐसा, एक तो ये मेरा हाथ हो गया सीधा, अब इसको मैं ऐसे मोड़ लूं तो कैसा हाथ बनेगा, वैसा टाइप का कर्व टाइप का स्ट्रक्चर है, हाफ सिलेंड्रिकल ऐसा इसलिए इसमें बोला गया है। अब इन दोनों को हम लोगों ने क्या किया है, एक बैटरी से कनेक्ट किया है, हाई टेंशन बैटरी से कनेक्ट किया है, और साथ में एक माइक्रो एमीटर इस सर्किट में लगाया हुआ है जिससे पता लगे कि भाई करंट फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब इसमें क्या किया जाता है कि ये जो ग्लास का इवैक्यूएटेड जो ग्लास ट्यूब की जो हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं, इसको छोड़ दिया जाता है ताकि इसमें लाइट गिर सके। कई बार अब लोग ये जो एमीटर प्लेट जो बनाई जाती है वो एक फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बनाई जाती है, और even though sometimes what they do, वो उसको पेस्ट कर देते हैं, उस मटेरियल को क्या कर देते हैं, पेस्ट कर देते हैं पूरा प्लेट लेने के बजाय। तो काम तो तब भी हो रहा होगा। अच्छा, अब होता क्या है कि जब इसके ऊपर लाइट गिरती है, सो देखो भैया ये एक लाइट आके इस पे गिर रही है, अब ये लाइट इस फोटो सेंसिटिव मटेरियल पे गिरेगी तो क्या होगा, जो मटेरियल जो भी है, जो भी मेटल है, उस वहाँ से क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे and these electrons will be collected by collector terminal या कलेक्टर प्लेट। ये कलेक्टर प्लेट इन इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर लेगा, कलेक्ट कर लेगा और यहाँ पर आपका सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। इसके कारण माइक्रो एम्पियर्स की रेंज में इसमें से करंट फ्लो होगा। तो अब एक बात बताइए कि जो आप लोगों ने फोटो इलेक्ट्रिक, अ, इफेक्ट पढ़ा था और इसमें क्या अंतर है? कुछ भी अंतर नहीं है, बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल सेम टू सेम वही की वही है। सो यहां पर आ, क्या बोलते हैं, अब इस Photocell का उपयोग बहुत सारी जगह पर किया जाता है, जो कि एप्लीकेशंस आपको एनसीईआरटी को जब आप रीड करोगे तो उसके अंदर में आपको बहुत जगह पे इसके एप्लीकेशंस दिए हुए हैं। जैसे ऑटोमेटिक डोर सेंसर हो गया, बहुत सारी मशीनरीज को कंट्रोल करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। अब जैसे ऑटोमेटिक डोर सेंसर के लिए जहां पर हम लोग बात करते हैं तो वहां पर क्या होता है कि देखो पहले से बेसिकली देखो कि जो दरवाजा है उसके ऊपर पहले से कुछ ना कुछ लाइट गिर रही होती है सेंसर के ऊपर में, यस। अब जैसे ही कोई व्यक्ति आता है, जैसे ही कोई व्यक्ति आता है तो क्या होता है कि ये जो लाइट है ना, ये जो लाइट है वो होती है इंटरप्ट। वो लाइट क्या होती है, इंटरप्ट होती है। और लाइट के इंटरप्ट होने के कारण, because यहां पर लाइट वेरी कर गई, अब लाइट वेरी कर गई तो इसके कारण नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स जो यहां पर बाहर निकल रहे हैं वो वेरी करेंगे, और उनके वेरी करने के कारण यहां पर जो सर्किट में से फ्लो होने वाला करंट है वो भी क्या होगा, वेरी होगा। और इस वेरिएशन के बेसिस पर जो दूसरा आगे जो कंट्रोलिंग डिवाइस है उसको समझ में आता है कि भैया यहां पर वेरिएशन आया है, इसका मतलब दरवाजा खोलना है या बंद करना है, जो भी है, ठीक है। अब एक बार खुलता है उसके बाद में वो बंद हो जाता है जब तक वो वेरिएशन चल रहा होता है। उसके बाद में जब कांस्टेंट लाइट गिर रही होती है तो वापस से वो क्या रहता है, ऑन रहता है, वापस सॉरी वापस से वो क्या रहता है, बंद रहता है। दरवाजा खुला थोड़ी रखेंगे, बंद रखेंगे। ऐसा थोड़ी कि कोई व्यक्ति आ रहा है तो दरवाजा बंद कर दो और जब चला, जब नहीं हो तो खुला रखो, ऐसा नहीं होता है ना, हमेशा बंद रहता है। जब कोई व्यक्ति आता है, when a person enters, then what happens, there is a interruption in the light which is falling on the sensor. बात समझ में आ रही है? जो इस पे गिर रही है वो लाइट वेरी कर जाती है और इसके कारण ये पूरा इफेक्ट यहां पर देखने को मिलता है। ऐसे ही और भी बहुत सारे इसके एप्लीकेशंस आपको देखने को मिलेंगे। तो इतना आ, क्या बोलते हैं, ज्यादा डिफिकल्ट है नहीं, ये छोटा सा टॉपिक है, आराम से आप गो थ्रू कर लेना, इजीली आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। नाउ हम लोग आगे बात करते हैं यहां से, और वो है Heisenberg के uncertainty principle के बारे में। अब देखो एक मेन बात यदि मैं यहाँ पर आपको बताऊं तो केमिस्ट्री में आपको ये ज्यादा पढ़ने को मिलेगा as compare to physics. Physics में तो मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा और आपको यहां से आगे छोड़ दूंगा, लेकिन केमिस्ट्री में आपने इसके बारे में काफी डिटेल में डिस्कस किया होगा। अब यहां पर देखो इसे Heisenberg का अनिश्चितता का सिद्धांत भी बोलते हैं, हिंदी मीडियम वालों को पता होगा, यस और नो। अब ये जो प्रिंसिपल है ये कहता क्या है, क्या कहता है कि भाई देखो सबसे पहली बात तो यह है कि ये पहले हम लोगों ने जो देखा वो इलेक्ट्रॉन के रिगार्डिंग देखा, मतलब जब हम लोग बात कर रहे थे wave nature of a matter, जब हम लोग स्टडी करते हैं wave nature of a matter, जब हम लोग स्टडी करते हैं तो वहां पर ये पॉइंट आता है। और ये मेनली बात क्या है कि भाई मैटर वेव जो ड्युअलिटी है, मैटर वेव ड्युअलिटी का मतलब क्या है कि लाइट को हम लोग पार्टिकल नेचर और वेव नेचर में ले रहे हैं। तो उसी बेसिस पर डी ब्रॉगली सर ने क्या बोला था कि भाई मैटर का भी ड्वेल नेचर ही होगा, पार्टिकल और वेव। पार्टिकल तो हमें दिखता ही दिखता है, लेकिन उसके साथ में उसके उससे एसोसिएटेड वेवलेंथ भी होंगी। अच्छा भाई, अब यहां पर क्या हुआ कि जो Heisenberg का जो uncertainty principle है वो ये कहता है कि किसी भी, किसी भी इंस्टेंट पर, किसी भी क्षण में कोई भी पार्टिकल के लिए, कोई भी पार्टिकल के लिए मोर स्पेसिफिकली यदि मैं बात करूं तो ये पहले बात करी गई थी इलेक्ट्रॉन के रिगार्डिंग। मतलब देखो ये सारा टॉपिक आप केमिस्ट्री में स्ट्रक्चर ऑफ एटम में शायद आप पढ़ते हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर में शायद से बेसिक केमिस्ट्री के अंदर में ही पढ़ लिया जाता है, वहां पर ये आता है। तो बोला जाता है कि भाई इलेक्ट्रॉन के लिए उसका मोमेंटम और उसकी पोजीशन दोनों को एक साथ एक्यूरेटली कैलकुलेट करना पॉसिबल नहीं है, ऐसा ही कुछ तो भी बोला गया है। अब यहां पर फिर आगे जाके बोला गया है कि ये जो टर्मिनोलॉजीज के टर्म्स में यदि मैं बात करता हूं तो इसे लिखा गया है delta x dot delta p is approximately equals to h, और देखो ऐसा लिखा हुआ है पहले, यस और नो, एच हैट जैसा लिखा हुआ है। और इसमें मैं आपको और बताऊं मोर करेक्ट वे में, तो इसमें लिखा भी गया है, आपके एनसीईआरटी में भी लिखा गया है कि more in a more rigorous treatment after, मतलब हम लोग जब बहुत ही बारीकी से इसको एनालिसिस करते हैं तो इस इक्वेशन को लिखा जाता है delta x dot delta p is approximately equals to h hat by two. और ये जो होता है इसकी वैल्यू कितनी होती है, देखो ये जो अलग सा सिंबल दिख रहा है इसकी वैल्यू होती है एच अपॉन टू पाई। मतलब ओवरऑल मैं इसको लिख सकता हूं कितना, ओवरऑल मैं इसे लिख सकता हूं delta x dot delta p और basically approximately equals to h upon two और टू फोर पाई, ऐसा बन जाता है। ठीक है, ये अप्रोक्सीमेटली मैं इसको निकाल चुका हूं, क्लियर है। अब यहां पर क्या बोला गया है कि मान के चलो, देखो यहां पर मैं मान के चलता हूं कि लेट से मोमेंटम इज फिक्स्ड। मैंने क्या कर दिया, मोमेंटम is fix, या मैं बोलूं momentum is definite, definite momentum ले लिया, एक फिनिट मोमेंटम ले लिया, तो इसका मतलब क्या होगा, delta P will be equals to zero. इसका मतलब यही होगा कि नहीं, मोमेंटम फिक्स है तो चेंज इन मोमेंटम आएगा क्या? अरे कॉमन सेंस, मैंने बोला यहां पर बोला गया है कि यदि मेरा मोमेंटम फिक्स है मतलब चेंज इन मोमेंटम क्या आएगा, जीरो आएगा। यदि चेंज इन मोमेंटम जीरो आएगा तो it implies delta x should be infinite so that the product of delta x and delta p is a finite number. क्योंकि देखो h क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू फिक्स है, टू, अ, फोर क्या है, एक नंबर है, पाई क्या है, ये भी एक नंबर है। तो हमको एक नंबर लाने के लिए यहां पर बोला गया है कि भाई यदि मोमेंटम आपने फिक्स कर दिया तो मतलब चेंज इन मोमेंटम जीरो हो जाएगा, चेंज इन मोमेंटम जीरो हो जाएगा तो इसका मतलब यह है कि उसका जो पोजीशन में जो चेंज है, so uncertainty in position will be infinite. तो उस समय हम लोग उसकी पोजीशन के बारे में एक्यूरेटली पता नहीं कर सकते हैं। और यदि हम लोगों ने ऐसा बोल दिया, हम लोगों ने ऐसा बोल दिया कि पोजीशन इज फिक्स, मैंने क्या कर दिया, position is fix, position is fix मतलब एक डेफिनेट पोजीशन पे मैं यदि जाके बात कर रहा हूं तो इसका मतलब ये हो जाएगा चेंज इन पोजीशन मैंने जीरो कर दी, उस समय उसकी पोजीशन में चेंज नहीं हो रही है। और यदि ऐसा हुआ है तो it implies that delta P will be equals to infinity, then and only then it is possible to have a finite number. मतलब एक जीरो है तो दूसरा इनफाइनाइट होगा। सो ये यहां पर इस बात को लेके आया गया किसके द्वारा, Heisenberg, Heisenberg के द्वारा, जहां पर इसे uncertainty principle से रिप्रेजेंट किया गया है। अब यहां पर एक पॉइंट और बोला गया है कि यदि हमारे पास में मोमेंटम क्या हो जाए, मोमेंटम फिक्स हो जाए, मतलब चेंज इन मोमेंटम जीरो हो जाए, तो इसके कारण इससे एसोसिएटेड जो एक वेवलेंथ होगी, इससे एसोसिएटेड एक वेवलेंथ होगी, तो वो जो वेवलेंथ है वो पूरे स्पेस में क्या होगी, फैली हुई होगी। इसीलिए तो बोला गया है delta x equals to infinity, क्योंकि अब उसकी पोजीशन है ही नहीं, वो एक वेव की तरह पूरे स्पेस में फैला हुआ है। और यदि हमारे पास में पोजीशन को फिक्स कर दिया जाए तो उसका मोमेंटम क्या हो जाता है, इनफाइनाइट हो जाता है। ये यहां पर कहानी है और इसके लिए आपको दो डायग्राम भी यहां पर बनाए गए हैं। यहां पर एक वे, लोकलाइज वेवफॉर्म के तौर पे और एक कैसा है कि एक ऐसा, अ, पूरी एक्सटेंडेड वेवफॉर्म यहां पर बनाई गई है। बात समझ में आ रही है? मतलब देखो एक तो डायग्राम आपको बनाया गया है कुछ ऐसा, ज्यादा बड़ा हो गया, ठीक है, अब ये जो डायग्राम बनाया गया है, देखो ये वेव फॉर्म का ही डायग्राम बनाया गया है, इसमें क्या बोला गया है कि ये एक वेव के पैकेट जैसा है। किसके लिए? एक इलेक्ट्रॉन के लिए। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, बातें सारी इलेक्ट्रॉन के लिए की गई हैं, लेकिन बाद में उसको सारे मैटर पार्टिकल्स के लिए डिस्क्राइब कर दिया गया है। और यहाँ पर बोला गया है कि ये बता रहा है, ये डायग्राम जो है ये शो कर रहा है कि it is a local packet of a wavelength, it is a local packet of wavelength around some central wavelength where moment, where we have fixed the momentum, where we have fixed the momentum. लेकिन यदि मैंने पोजीशन को फिक्स किया होता तो पोजीशन को फिक्स करने के बाद में कुछ एक ऐसी हमें वेव मिलती थी जहाँ पर ये ऐसा सिचुएशन यहाँ पर हमारे पास में निकल के आता था। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? Are you sure? Are you sure? Sure है? चलो हम लोग अब देखो इसमें इतना ज्यादा करने की जरूरत नहीं, क्योंकि देखो मैं आपको पहले से बताते चल रहा हूँ, ये केमिस्ट्री में ज्यादा डिटेल में डिस्कस करना है आपको कंपेयर टू फिजिक्स। फिजिक्स में आपने इसमें ध्यान भी नहीं दिया और ये टॉपिक को छोड़ के भी आगे निकल गए तो भी चल जाएगा, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बनने की उम्मीद ना के बराबर है, बिल्कुल ना के बराबर है, क्वेश्चन शायद ना ही पूछा जाए। यस और नो, श्योर है? ओके, चलो यहाँ पर हम लोगों ने इसको कर लिया। आगे अभी हम लोगों को जो पढ़ना है वो है Davisson and Germer experiment. देखो इसमें भी मैं आपको बता दूँ, Davisson and Germer experiment में भी क्लियर बात यह है, सिलेबस में भी क्लियरली मेंशन है कि भैया एक बार आपको इस पे इसका रिजल्ट याद होना चाहिए, इसका रिजल्ट याद होना चाहिए, जो कि मैं अभी आपको बताऊँगा। सबसे पहले हम लोग इसमें बात करते हैं कुछ कंस्ट्रक्शन पॉइंट्स की। तो कंस्ट्रक्शन के लिए क्या हो रहा है कि देखो यहाँ पर एक वैक्यूम चेंबर है, इस वैक्यूम चेंबर के अंदर में क्या हो रहा है कि यहाँ पर एक लो टेंशन सप्लाई है या लो, लो वोल्टेज पावर सप्लाई है, जिससे एक इलेक्ट्रॉन गन यहाँ पर कनेक्टेड है। इस इलेक्ट्रॉन गन से क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे और ये इलेक्ट्रॉन्स जो हैं एक सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल वेसल में से जाते हैं जिसमें फाइन होल्स होते हैं, जिसमें क्या होते हैं, फाइन होल्स होते हैं, जिसे आगे यहाँ पर हम लोगों ने एक हाई टेंशन सप्लाई से कनेक्ट किया हुआ है। यहाँ से निकली हुई जो इलेक्ट्रॉन बीम है ये एक निकल के टारगेट पर जाके इनको डाला जाता है। अब निकल के टारगेट पर गिरने के पश्चात क्या होता है, लाइट रे वहाँ से टकराती हैं और टकराने के बाद में वो होती हैं स्कैटर होती हैं, बहुत सारी डायरेक्शन में घूमती हैं। अब एक यहाँ पर जो बनाई गई है वो एक पर्टिकुलर एक सिंगल इलेक्ट्रॉन बीम के बारे में बात की गई है, किसी एक इलेक्ट्रॉन बीम को हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं। यहाँ पर एक ये जो है देखो ये यहाँ पर ऐसा डायग्राम दिख रहा होगा, ये मूवेबल कलेक्टर है जिसे आगे हम लोगों ने क्या कर रखा है, गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट कर रखा है। ये गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट करने का कारण क्या है, जिससे हम लोगों को वेरिएशन इन करंट समझ में आने लगे। क्या ये बात समझ में आई? This is the diagram. अब यहाँ पर क्या है, कि अब ये जो इलेक्ट्रॉन गन जो होती है, जहां से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, बेसिकली ये टंगस्टन का फिलामेंट होता है जिसके ऊपर में बेरियम ऑक्साइड की कोटिंग करी रहती है, बेरियम ऑक्साइड की कोटिंग करी रहती है। यहां तक समझ में आई बात? देखो सिंपल सिंपल सी बातें कर रहा हूं, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। आप देखिए एक बार इस डायग्राम को देख लीजिए, आपको पूरा रिकॉल हो जाएगा क्या क्या यहां पर हो रहा है। अब इसको हम लोग देखते हैं कि भाई देखो ये फिलामेंट एफ आया, ये फिलामेंट एफ आया, यहां से हम लोगों को कहानी हमारी शुरू करनी है। जो इसका जो ऑब्जर्वेशन है वो यहीं से शुरू होगा। किस प्रकार से? ये लो सप्लाई वाली बैटरी है, इससे हम लोगों ने फिलामेंट को या इलेक्ट्रॉन गन को क्या कर दिया, सप्लाई प्रोवाइड कर दी। अब ये सप्लाई प्रोवाइड करने के कारण यहां से निकलेंगे इलेक्ट्रॉन्स, यहां से क्या निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे। अब ये जो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, basically these electrons are accelerated by this section. इस सेक्शन से यहां पर क्या हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स एक्सेलरेट हो रहे हैं, क्योंकि यहां पर आपने एक हाई वोल्टेज सप्लाई से क्या कर दिया, एक सूटेबल इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट कर दिया है, जो कुछ इस प्रकार से है कि इन इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, एक्सेलरेट करेगा, मतलब वो काफी रफ्तार से यहां से गुजरेंगे। और जब ये काफी रफ्तार से यहां से गुजरेंगे तो ये जाके टकराएंगे कहां पर, इस निकल के टारगेट पर। निकल एक मेटल का ही नाम है भाई, एली, पीरियोडिक टेबल के अंदर में निकल आता है कि नहीं आता है? वही, वही, वही वाला निकल है, कुछ अलग निकल नहीं है। ये तो कई लोग न-, सोच रहे होंगे निखिल यहां पर क्या कर रहा है, निखिल नहीं है ये, निखिल एक नाम होता है आपका, हो सकता है कोई किसी का नाम निखिल हो आप में से, और ऐसा भी हो सकता है कोई भी निखिल ना हो, कोई बात नहीं, हो ना हो, बट ये वो वाला निखिल नहीं है, ये निकिल है, ठीक है, okay. Iron, cobalt, nickel, copper, zinc पढ़ा होगा, छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस, फेकोनी नी अट्ठाईस नंबर पे है ना, सो वो वाला निकिल है ये। चलो हम लोग आगे बात करते हैं। अब हुआ क्या कि जब ये यहां पर इलेक्ट्रॉन जो हैं वो आए, आने के बाद में ये यहां से क्या होंगे, स्कैटर्ड होंगे ऑल डायरेक्शन में। यहां पर क्या होंगे, स्कैटर्ड होंगे ऑल डायरेक्शन, मतलब बहुत सारी डायरेक्शन में यहां पर क्या होंगे, स्कैटर्ड होंगे। अब हम लोगों ने क्या किया है कि यहां से जो भी ये स्कैटर कर रहे हैं अलग अलग एंगल पे होंगे, बराबर है कि नहीं। तो हम लोग यहां पर क्या करते हैं, वोल्टेज चेंज करके हम लोग इनको थोड़ा सा एक जगह पर फिक्स करने की कोशिश करते हैं। और बेसिकली यहां पर एक फिनोमिना की बात करी गई है जो है डिफ्रैक्शन का फिनोमिना। डिफ्रैक्शन का फिनोमिना क्या होता है कि ये लाइट के अंदर में जब हम लोग यूज करते हैं, आपने कभी देखा होगा, जैसे मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताता हूं, सिंपल सी बात है कि, आ, जैसे मान के चलो, आ, जैसे देखो ये मैंने हाथ बनाया, ठीक है, ऐसे मैंने हाथ बनाया और आपको देखो इस हाथ के अंदर में छोटा सा स्लिट दिख रहा होगा, छेद जैसा दिख रहा होगा, इन दोनों के बीच में देखोगे यहां पर देखो थोड़ा सा गैप दिख रहा होगा, गैप बन गया कि नहीं बन गया, उंगलियों के बीच में बन गया है। अब मैं यदि यहां से लाइट डालूं तो क्या सिर्फ इतनी सी लाइट बाहर निकलेगी कि थोड़ा सा कॉर्नर में फैल भी जाएगी? वो थोड़ी सी ऐसे मुड़ जाती है, मुड़ जाती है कि नहीं मुड़ जाती है? तो लाइट का किनारों से मुड़ना, the bending of the light at corners is what diffraction, उसे हम लोग बोलते हैं डिफ्रैक्शन। सो यहां से जो निकल के टारगेट से होके जो, अ, इलेक्ट्रॉन बीम जो डिफ्रैक्ट हुए वो यहां पर आ रहे हैं, उनको हम लोगों ने यहां पर इस मूवेबल कलेक्टर के ऊपर क्या कर रहे हैं, कलेक्ट कर रहे हैं। ये मूवेबल इसलिए रखा है भाई, भाई कहां पर हम लोगों को ज्यादा मिल रहे हैं, कहां पर कम मिल रहे हैं, वो देखने के लिए। और हम लोगों ने, हम लोगों ने मतलब इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया और उन्होंने बताया कि ये जो एक्सपेरिमेंट को इन्होंने परफॉर्म किया वो, वो किया है 44 वोल्ट से लेकर के 68 वोल्ट के बीच में इन्होंने वोल्टेज का वेरिएशन रखा है। अब ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं ज्यादा से ज्यादा, और क्या पूछेंगे, वैसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछने की उम्मीद कम ही रहती है। अब इन्होंने यहां पर क्या ऑब्जर्व किया कि जब ये वोल्टेज को इन्होंने 54 वोल्ट रखा, कितना रखा, 54 वोल्ट रखा, तो इन्हें एक स्ट्रॉन्ग पीक नजर आया। एक स्ट्रॉन्ग पीक किसका, इंटेंसिटी का एक स्ट्रॉन्ग पीक नजर आया जहां पर आपको मैक्सिमम मिल रहे थे। क्या मिल रहे थे, मैक्सिमम मिल रही थी वेवलेंथ। और ये वेवलेंथ जब कैलकुलेट की गई तो ये कितनी आ रही है, तो इसके लिए इलेक्ट्रॉन के लिए आप लोग लिख सकते हैं वेवलेंथ कैसे निकालेंगे, लैम्बडा बराबर 12.27 डिवाइडेड बाय अंडर रूट वी, और वी की जगह आप लिख दीजिए 54, तो 12.27 डिवाइडेड बाय 54 और ये अंडर रूट। अच्छा 54 का रूट निकाल के बताओ फटाफट से, अंडर रूट 54 कितना आएगा, तो इसे लिखूंगा मैं 49 प्लस का उनचास और 5 आएगा, तो ये लिखा जाएगा 7 प्लस 5 डिवाइडेड बाई 14, तो 7 प्लस चौदह अट्ठाईस, चौदह तीन बयालीस, चौदह तीन बयालीस, और ये कितना आएगा बयालीस आठ जीरो सत्तर, तो ये कुछ इतना मेरे पास डेटा आ रहा है 7.37। तो मेरे पास में डेटा क्या आएगा 12.27 डिवाइडेड बाई 7.37। ये 7.37 कैसे बना समझ में आ रहा है, ये यहां से बना रहा हूं मैं, ये जीरो पॉइंट है भाई, ठीक है, नहीं तो कई लोग सोचेंगे 37 सर लिखते तो रहे हैं और यहां पर 7.37 कर दिया, ऐसे कैसे कर दिया। तो ये मेथड है आपका स्क्वायर रूट निकालने की। चलो अब 7.37 से इसको डिवाइड करोगे तो पॉइंट से पॉइंट अप्रोक्सीमेटली काट लो, 737 वन जा 737, ये है 1227, ये है 737, सात पांच बारह, मतलब ये बच गया 490, 490 में एक जीरो और बढ़ा लो, सात सात उनचास, सात सात उनचास, तो ये ज्यादा हो जाएगा, तो ये जाएगा 6 टाइम्स, ये कितनी बार जाएगा 6 टाइम्स, तो ये आएगा 1.6। और अब मैंने यदि ये 6 टाइम्स किया है तो सचिन 42 और चार चार सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू हंड्रेड और छः चौका चौबीस सौ, तो बयालीस सौ और चौबीस सौ कितने हो गए, बयालीस और दो चौवालीस चार सौ उनचास। तो इसमें से जरा सब्ट्रैक्ट करो, फोर नाइन जीरो जीरो में से फोर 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 जीरो को सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये आएगा लगभग लगभग तीन सौ दस मान के चलो। तीन सौ दस में तीन सौ दस ही ना, हाँ ठीक है, और एक जीरो और बढ़ा लो और डिवाइड कर लो तो जीरो वन पॉइंट सिक्स और कुछ आंसर आपका आ जाना चाहिए। देखो मैं सारा डेटा अप्रोक्सीमेटली ले रहा हूं तो वन पॉइंट सिक्स एंगस्ट्रॉम लिख रहा हूं। इसे आप देखिए आपकी बुक के अंदर में zero point one six seven nanometre दिया गया है, zero point one six seven nanometre दिया गया है, स्टैंडर्ड डेटा है, आप लोग याद रख सकते हैं। मैंने पॉइंट के बाद में दो प्लेसेस तक निकाला है तो मेरा करेक्ट आया है, पॉइंट के बाद में एक प्लेस तक निकाला है तो मेरा करेक्ट आया, पर मैंने 1.6 एंगस्ट्रॉम निकाला है और इस 1.6 एंगस्ट्रॉम को मैं 0.16 नैनोमीटर लिख सकता हूं। ये मैंने ऑलरेडी आपको सिखाया हुआ है, एंगस्ट्रॉम से नैनोमीटर करना है तो एक पॉइंट को इधर शिफ्ट कर दीजिए, ठीक है, पॉइंट को इधर शिफ्ट कर दीजिए, और एंगस्ट्रॉम में जाना है तो पॉइंट को राइट साइड में शिफ्ट कीजिए। एंगस्ट्रॉम से नैनोमीटर पॉइंट को लेफ्ट शिफ्ट मारना है और नैनोमीटर से एंगस्ट्रॉम तो पॉइंट को राइट शिफ्ट मारना है, बस इतना सा काम करना है, ये आपका आंसर आ जाएगा। और इस तरह से आपका ये चैप्टर थियोरेटिकली तो यहां पर समाप्त हो जाता है। अब बेसिकली यदि मैं यहां पर आप लोगों से कुछ बातें करूं तो कुछ फॉर्मूलाज मैंने आप लोगों को सिखाए हुए हैं या आप लोगों ने देखे हुए होंगे, सिखाए हुए नहीं है, फॉर्मूला आपको दिए हुए हैं आपकी बुकलेट के अंदर में। उन फॉर्मूलाज के बारे में यदि मैं बात करता हूं तो वो फॉर्मूला है कुछ इस प्रकार से, मतलब लाइक, अ, क्या बोलते हैं उसको, इंटेंसिटी से रिलेटेड फॉर्मूला है कि भाई इंटेंसिटी बराबर क्या होती है, तो मैंने आपको सिखाया इंटेंसिटी का मतलब होता है energy per unit area per unit time, जिसे हम लोग क्या लिख सकते हैं, एनर्जी की जगह एनर्जी पर यूनिट टाइम का मतलब पावर लिखा जा सकता है, तो पावर पर यूनिट एरिया लिखा जा सकता है। इसके अलावा आपको है ना वहां पर एक फॉर्मूले दिए हुए होंगे रेडिएशन प्रेशर से रिगार्डिंग, किसके रिगार्डिंग, रेडिएशन प्रेशर से रिगार्डिंग कुछ फॉर्मूलेज दिए हुए होंगे बुकलेट्स के अंदर में, तो आपको उनको गो थ्रू करना है। Those are the standard formulas, उनके ऊपर रेयरली क्वेश्चन बनता है, मैं क्या बोल रहा हूँ, रेयरली क्वेश्चन बनता है, नहीं पूछे जाते, लेकिन फिर भी यदि भूले भटके पूछ ले तो आपको फॉर्मूलाज पता होना चाहिए। जैसे मैं कुछ फॉर्मूलाज के बारे में बात करूं, मैंने आपको बताया था एनर्जी ऑफ वन फोटोन, मैंने बताया था आपको एनर्जी ऑफ वन फोटोन, वो आपने लिखी होगी ई बराबर एच न्यू, और यदि मान के चलो आपके पास में एन फोटोन है तो क्या हो जाएगा, एनर्जी ऑफ एन फोटोन बोलो कितनी हो जाएगी, एन फोटॉन्स, तो आप लिख सकते हैं ई डैश बराबर एन टाइम्स एच न्यू। बताओ इसमें क्या प्रॉब्लम है, न्यू को मैं सी बाई लैम्बडा लिख सकता हूं, तो ई डैश बराबर आप N H C by lambda लिख सकते हैं। अरे लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते, बेसिक फॉर्मूलाज मैंने वहां पर दिए हुए हैं, बुकलेट के अंदर में भी आप लोगों को फॉर्मूला मिल जाएंगे। अच्छा, अब हम लोग जरा यहां पर बात करते हैं कि पावर के बारे में बात करते हैं। किसके बारे में बात करते हैं, पावर। तो पावर का मतलब होता है पावर का मतलब क्या होता है? Energy per unit time. Yes और no, this is the meaning of power. Power का मतलब क्या है? एनर्जी पर यूनिट टाइम। अच्छा, और इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है? इंटेंसिटी। तो इंटेंसिटी को हम लोग आई से डिनोट करेंगे। ये लिखा जाता है energy per unit time per unit area. So एक बात बताओ, एनर्जी और पर यूनिट टाइम को मैं यहां पर लिख सकता हूं पावर, तो मैं इसको लिख सकता हूं क्या? पावर पर यूनिट एरिया। तो मैं बोला यस लिख सकता हूं। तो इसका मतलब I will be equals to capital P by capital A, yes और नो? तो आपने बोला यस, सही बात है। अब यहां पर अलग-अलग टर्मिनोलॉजीज बना के कुछ फॉर्मूलेज यहां पर दिए गए हैं कि भाई नंबर ऑफ फोटॉन्स हैं, नंबर ऑफ फोटॉन्स पर सेकंड को हम लोग एन डैश मान लेता हूं तो क्या हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से बनाए हुए हैं। ठीक है, ये कुछ फॉर्मूले हो गए। इसके बाद में कुछ फॉर्मूले आपको दिए गए रिगार्डिंग द रेडिएशन प्रेशर। मतलब क्या है, मान के चलो ये एक सरफेस है, मान के चलो ये क्या है, एक सरफेस है और इसके ऊपर लाइट आके गिर रही है, इसके ऊपर लाइट आके गिर रही है, तो यहां पर एक रेडिएशन प्रेशर देखने को मिलेगा। बेसिकली यदि मैं बात करूं तो मैं क्या बोल रहा हूं कि this will exert a force on this surface, these radiations will exert a force on this surface. If I know the area of the surface then I can calculate the pressure, क्योंकि प्रेशर का मतलब होता है फोर्स पर यूनिट एरिया। तो कुछ इन फॉर्मूलाज के बारे में यहां पर बात की गई है। और ये फॉर्मूला किस प्रकार से है कि देखो, या तो लाइट जब आके गिरी या तो कंप्लीटली एब्जॉर्ब हो जाए या कंप्लीटली रिफ्लेक्ट हो जाए, दो ही चीजें हो सकती हैं। बात समझ में आ रही है? हालांकि होने को तो क्या है, कुछ पार्ट में एब्जॉर्प्शन भी हो सकता है, मतलब थोड़ा सा एब्जॉर्प्शन हुआ और थोड़ा सा रिफ्लेक्शन हुआ, लेकिन हम लोगों को ऐसा नहीं पढ़ना है। हम लोगों को या तो क्लियरली वही वाली बात है कि या तो पूरा रिफ्लेक्ट ही कर दिया या फिर पूरा एब्जॉर्ब कर लिया। तो मैंने बोला कि लेट से हमारे पास में एक लाइट है जिसकी इंटेंसिटी आई है, जिसकी इंटेंसिटी क्या है, आई है, इसकी पावर जो है, जो भी सोर्स मैंने यूज किया होगा वो पी है, और एक सरफेस एरिया मैं यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं, इसका जो एरिया है वो है कैपिटल ए। ठीक है, अब मैंने क्या किया, इस पर एक लाइट गिराई, इस पर मैंने क्या किया, एक लाइट गिराई। अब ये जो लाइट गिराई, ऐसा हो सकता है कि मैंने बोला ये लाइट कंप्लीटली क्या हो जाए, रिफ्लेक्ट हो जाए। मैंने बोला कि if light is completely reflected, formula है ध्यान रखना है, लाइट इज कंप्लीटली रिफ्लेक्टेड, तो उस केस में जो रेडिएशन प्रेशर बनेगा, क्या बनेगा, रेडिएशन प्रेशर, इसका फॉर्मूला लिखा जाएगा। रेडिएशन प्रेशर को स्मॉल पी से डिनोट कर रहा हूं, ध्यान रखना। तो ये बनेगा Two I upon C, where I is the intensity, C is the speed of light. कब? यदि लाइट मेरी कंप्लीटली क्या हो जाए, रिफ्लेक्ट हो जाए। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है if light is completely absorb, यदि लाइट मेरी कंप्लीटली एब्जॉर्ब हो जाए तो उस समय मैं रेडिएशन प्रेशर का जो फॉर्मूला लिखूंगा वो लिखा जाएगा P बराबर I अपॉन C। बस किसका फर्क है? टू का फर्क है। कब? जब रिफ्लेक्ट हो गई तो टू आई अपॉन सी और, अ, एब्जॉर्ब हो गई तो आई अपॉन सी। एक बात बता दूं, यदि इन पे न्यूमेरिकल बनना होगा तो डायरेक्ट न्यूमेरिकल यहां पर बनेगा, डायरेक्ट न्यूमेरिकल बनेगा। क्लियर है? चलो अब मैं एक पॉइंट बताता हूं। प्रेशर का मतलब होता है force upon area, force upon area. It implies F will be equals to P into A आएगा क्या? यस। तो वापस से हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं फॉर द फोर्स। तो बोलो पहले केस में फॉर कंप्लीट रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन फोर्स लिखा जाएगा F will be equals to P। P कितना लिखा था? टू आई अपॉन सी। तो आपने लिखा two I upon C into A, two I upon C into A. और यदि मैं लिखता हूं किसके लिए? फॉर कंप्लीट एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन का मतलब समझ में आता है? F will be equals to I upon C into A। बस खत्म कहानी। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला है, इसमें कुछ नया नहीं है, कुछ भी नया नहीं है। यदि आपसे पूछा जाएगा तो डायरेक्टली सवाल पूछा जाएगा जिसका डायरेक्ट आंसर आप लोगों को निकाल कर देना है। क्या ये बात समझ में आ गई है? श्योर हैं आप लोग? यदि श्योर हैं तो मैं एक दो अभी देखो कैसे कि हमारे पास में दस से पंद्रह मिनट का समय है, तो मैं कुछ एक दो न्यूमेरिकल करवा देता हूं, मुंह जवानी जो भी पॉसिबल होंगे। मैंने बोला है कि, आ, क्वेश्चन है आपके पास में, calculate momentum of a photon, momentum of a photon of 500 nanometer wavelength. चलो फटाफट से सवाल करके दिखाओ। 500 नैनोमीटर की वेवलेंथ के लिए आपको फो-, अ, मोमेंटम कैलकुलेट करना है। फटाफट करो, कैसे करोगे? तो आप जानते हैं P बराबर आएगा H divided by lambda. H की वैल्यू पुट करो 6.6 into ten to power minus thirty four divided by 500 into nanometer के लिए ten to the power minus nine आएगा।
यहां पर जीरो को एडजस्ट करो, दो जीरो ये कट जाएंगे तो ये आएगा माइनस सेवन, सेवन से इसको काटोगे तो कितना बचेगा, माइनस सेवन, सात कम कर दो इसमें बचेगा चौबीस में से तो सत्ताईस, तो ten to the power minus twenty seven, six point six divided by five, मतलब फाइव वन ज़ा five, one point three into ten to the power minus का ट्वेंटी सेवन, और यूनिट आएगी किलोग्राम मीटर पर सेकंड। सवाल देखो कितना आसान सवाल है। यस, ऐसे आसान सवाल पूछे जा सकते हैं। कई लोग सोच रहे होंगे सर ऐसा आसान सवाल कहां पूछेंगे, क्यों नहीं पूछ सकते भैया, पूछते हैं। और लिटरली बता रहा हूं, यदि NEET के पेपर में 45 क्वेश्चन है तो उसमें से 20 से 25 सवाल तो ऐसे होंगे एकदम हलवा, एकदम आराम से हो जाएंगे। क्लियर है? चलो आगे बढ़ेंगे। चलो एक मिनट के अंदर में देखो ये ऐसे सवाल होंगे ना, मेनली क्या है ना, उन्हें भी मालूम है कि अब वहां पर जो प्रॉब्लम पता है क्या रहेगी, सवाल इतना आसान है लेकिन उसके जो ऑप्शंस होंगे वो क्लोज होंगे। ऑप्शंस क्या होंगे, बहुत ही नजदीक होंगे, जिसके कारण आप लोगों से गलती होने की संभावना है। चलो अब एक और सवाल मैं पूछता हूं आपसे। सवाल है find the number of photons emitted, emitted per second, per second by a 25 watt source of 600 nanometer wavelength. कोई एक हमारे पास में सोर्स है जिसकी पावर आपको दे रखी है कितनी, 25 वैट, और यहां से निकलने वाली जो वेवलेंथ है वो दे रखी है 600 नैनोमीटर। तो आपको बताना है number of photons emitted per second, एक सेकंड में कितने फोटॉन्स एमिट हो रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो देखिए यहां पर दी गई है पावर, तो पावर का मतलब होता है energy per unit time. Yes और नो? मैंने बोला यस। अच्छा, एनर्जी पर यूनिट टाइम का मतलब क्या हो जाएगा? एनर्जी का फॉर्मूला मैं जानता हूं, एच सी अपॉन लैम्बडा, और यहां पर आएगा टी। ठीक है, अब देखो ये तो हो गई किसके लिए, यदि मेरे पास में एक फोटोन निकल रहा होता, लेकिन जब यहां से बात चल रही है नंबर ऑफ फोटॉन्स, तो मैं यहां पर क्या करता हूं कि I will multiply by N, तो आपको निकालना है बेसिकली एन बाई टी यहां पर कैलकुलेट करना है। So number of photons emitted per second T की वैल्यू 1 हो जाएगी, तो आपका फॉर्मूला बन जाएगा पी बराबर, इसको एन डैश मान लीजिए, तो N dash H C upon lambda, तो एन डैश कितना आएगा, N dash will be equals to P into lambda divided by H into C. Clear है क्या? अब आपको इन वैल्यूज को पुट करना पड़ेगा, तो जब आप वैल्यू पुट कर रहे होंगे तो ये है 25 वैट 600 की वेवलेंथ बराबर एच है आपके पास में 6.6 point six into ten to the power minus thirty four और स्पीड ऑफ लाइट है three into ten to power eight. अब देखो यहाँ पर सॉल्यूशन के लिए आपको कुछ नहीं है, कैलकुलेशन का पार्ट है, कैलकुलेशन पे आपको फोकस रखना है। अब देखो मैं भी आपके सामने अंदाजे से कैलकुलेशन करूँगा, देखना कितना बहुत ही नजदीक आंसर मैं आपके पास में लेके आऊँगा। तो कैसे करेंगे, देखो पहले तो ये जीरोज को काम खत्म करो, ये आठ है और ये चौंतीस है, तो कितना बचेगा, माइनस का छब्बीस बचेगा। अच्छा ये नौ है और ये छब्बीस है, तो छब्बीस में से नौ गए तो कितना बचेगा, ये बचेगा सत्रह बचेगा, सत्रह ऊपर जाएगा तो दो और हो जाएँगे तो ये उन्नीस हो जाएँगी क्या, तो जीरो हो गई उन्नीस। अब बचे हुए को एडजस्ट करो तो आपके पास में आएगा twenty five into six divided by six point six into three into ten to the power उन्नीस, ठीक है। अब पच्चीस का हो गए डेढ़ सौ, एक काम करो तीन से काट लो ना इसको, दो पच्चीस दो पचास, तो ये आ गया fifty divided by six point six, point हटा के एक जीरो और बढ़ा लो और into ten to the power उन्नीस तो हो गया ये, ठीक है। अब देखो ये सिक्सटी सिक्स है, ये क्या है, सिक्सटी सिक्स है नीचे, तो लगभग लगभग यदि मैं बात करता हूँ तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन हो गया क्या आपका, लगभग लगभग देखिए बराबर है, और सात आठ छप्पन हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, और छह आठ अड़तालीस, तो ये सेवन टाइम्स जाएगा। तो आप सिक्सटी सिक्स इंटू सेवन करके देखो, सचिंग बयालीस दो, सचिंग बयालीस और चार, बयालीस और चार छियालीस, फोर सिक्सटी टू, मतलब बहुत ही नजदीक हो गया। तो मैंने लिखा सेवन, ठीक है, तो ये हो गया खत्म। अब यहाँ पे लग जाएगा पॉइंट, तो बचा कितना है आपके पास में, ये बचा है थर्टी एट जीरो, बराबर है, अरे बराबर है क्या, तीन सौ अस्सी, छह बारह, छह अठारह, छह चौक चौबीस, छह पंजे पैंतीस, पाँच बार और पाँच बार, सिक्सटी सिक्स इंटू फाइव करके देखो तो लगभग आ जाएगा। तो seven point five into ten to power nineteen photons per second. एक सोर्स जे जो कि ट्वेंटी फाइव वैट का है और सिक्स हंड्रेड नैनोमीटर का है, तो वहाँ से इतने नंबर ऑफ फोटॉन्स निकल रहे हैं पर यूनिट टाइम या एक सेकंड के अंदर में। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ गई है, यस और नो? अब एक और सवाल हम लोग करते हैं। देखो अभी हमारे पास में और भी पाँच सात मिनट हैं, तो पाँच सात मिनट में और एक दो सवाल मैं आप लोगों को करवा देता हूँ, जिससे आप लोगों का कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। सवाल ये है, how many photons per second does a one watt bulb emit if its efficiency is 10% and wavelength of light emitted is 500 nanometer. देखो सवाल को ध्यान से पढ़ो, क्या है सवाल, कह रहा है how many photons per second does one watt bulb emit. एक जो वन वैट पावर वाला बल्ब है वो कितने फोटॉन्स एमिट करेगा यदि उसकी जो एफिशिएंसी है वो है टेन परसेंट। उसकी एफिशिएंसी कितनी है टेन परसेंट, और जो एमिटेड वेवलेंथ है, जो लाइट जो बाहर निकल रही है उसकी जो वेवलेंथ है वो है फाइव हंड्रेड नैनोमीटर। तो देखो सबसे पहली बात तो यह है कि आपको यहां पर ध्यान रखना पड़ेगा एफिशिएंसी का मतलब। देखो यहां पर एफिशिएंसी वर्ड यूज किया गया, एफिशिएंसी दे रखी है दस परसेंट। तो आप जानते हैं एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, output power divided by input power. मैंने बोला ठीक है। अब यहां पर जो सवाल उठता है वो ये है कि आपके पास में क्या गिवन है, आउटपुट पावर गिवन है ये ट्वेंटी फाइव वन वैट, या ये गिवन है इनपुट पावर। सोचो क्या हुआ होगा, क्योंकि एफिशिएंसी परसेंटेज में है तो ये हंड्रेड और कर लो एफिशिएंसी को परसेंटेज में डालने के लिए। मैं बोला ठीक है चलो कर लो। सो, क्या सिचुएशन आप लोगों को दिखाई दे रही है यहां पर, कौन सी पावर की यहां पर बात करी जा रही है। सो, ये है इनपुट पावर, मतलब ये है कि देखो एफिशिएंसी है टेन परसेंट, तो टेन परसेंट मतलब ये हंड्रेड है यहां पर। ओके मैं दिखाता हूं यहां पर ten is equals to output power पता नहीं है, ये वन वैट इनपुट पावर है और ये है हंड्रेड। तो यहां से देखिए तो P जो आएगा वो आएगा कितना, टेन बाई हंड्रेड, मतलब आएगा zero point one watt output power. ध्यान से देखिए ये है वन वैट का जो बल्ब है ये उसकी इनपुट पावर है, उसको इनपुट में वन वैट चाहिए, लेकिन आउटपुट में क्या हो रहा है वो मालूम नहीं। एफिशिएंसी दस परसेंट ही है, दस परसेंट एफिशिएंसी है, मतलब आपकी जो आउटपुट पावर निकल के आई वो आई है जीरो पॉइंट वन वैट। क्लियर है। अब, अब आपको मालूम है, अभी थोड़ी देर पहले एक न्यूमेरिकल किया था मैंने, देखो ये रहा फॉर्मूला एन डैश बराबर P lambda upon S C, बस उसी तरह से करना है। तो आप निकालेंगे एन डैश बराबर P lambda upon H C. Again simple calculation वाला सवाल है, सवाल है, पी है जीरो पॉइंट वन, लैम्बडा कुछ थी ना फाइव हंड्रेड थी ना, यस फाइव हंड्रेड थी, यस।
500 nanometre ten to the power minus nine, H है आपके पास में 6.6 point six into ten power minus thirty four, C है आपके पास में three into ten power eight metre per second. बताओ ये डेटा डालने के बाद में इसको सॉल्व करना कोई बड़ी बात है क्या? कुछ बड़ी बात नहीं है। आप इन जीरोज वीरोज को कैंसिल करो, खत्म करो कहानी को, सॉल्व करो न्यूमेरिकल्स को, तो डेटा आपके पास में मिलने लगेगा। कैसे? पॉइंट एक हटाओगे, पॉइंट से पॉइंट काट लो, देखो और क्या काट सकते हो, आठ और आठ सोलह सत्रह और चौंतीस, तो ये आएगा ten to the power seventeen. बचा है five hundred divided by sixty six into three, five hundred divided by sixty six into three करोगे तीन अठारह आठ एक, तीन अठारह और एक उन्नीस, one ninety eight into ten to the power seventeen. देखो फाइव हंड्रेड डिवाइडेड बाई इतना बच रहा है, तो देखो वन नाइनटी एट को यदि आप अप्रोक्सीमेटली दो सौ यदि मैं मान लेता हूं तो ये आंसर कितना आएगा? आंसर आएगा two point five into ten to the power seventeen photons per second. Clear है? Are you getting this? क्या सवाल हैं सारे, एकदम नए टाइप के सवाल यहां पर आप लोगों को देखने को मिले होंगे। तो ये इस तरह से मैंने यहाँ पर आपको बहुत सारे, बहुत सारे तो खैर नहीं, तीन चार सवाल यहाँ पर आपको बताए जो सारे के सारे अलग टाइप की वैरायटी के थे। अब मेनली बात यही है कि देखो जो आपका आइंस्टाइन की फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन है उससे रिलेटेड भी बहुत सारे सवाल यहाँ पर बनते हैं, जो हमने आपको देखो इक्वेशन यहाँ पर सिखाई गई है उसमें तो कोई शंका नहीं होनी चाहिए। उससे रिलेटेड हम लोगों ने यहाँ पर ग्राफ वगैरह भी मैंने यहाँ पे आपको बनवाया था, उससे रिलेटेड जो ग्राफ बन के निकल के आते हैं वो मैंने यहाँ पर आपको समझाए हुए हैं। Photon, electron, proton, alpha particle के लिए जब वोल्टेज दिया होता है तो उसकी वेवलेंथ निकालना हम लोगों ने सीख, सीखा हुआ है। तो सारे देखो बेसिकली देखो इस चैप्टर के अंदर में ना कोई डिफिकल्ट न्यूमेरिकल नहीं बनेगा, बशर्ते आपकी थियरी एक बार अच्छी है। आप एक बार फिर से एनसीईआरटी को, आज यहाँ पर आपका चैप्टर थियोरेटिकली पूरी तरह से फिनिश हो गया। जो आज मैंने कुछ पॉइंट बताए थे, जो फॉर्मूला बताए थे, वो आपको एनसीईआरटी में नहीं मिलेंगे, लेकिन बुकलेट में दिए हुए हैं, तो एक बार उन फॉर्मूलाज को बुकलेट में से गो थ्रू करना, ठीक है। उसके अलावा हम्म, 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 पहले उसके अलावा जो आपके बुकलेट के क्वेश्चंस हैं उनको आप लोग सॉल्व करने की कोशिश करना। सॉल्व अनसॉल्व जो भी है वो सारे आपके यदि कवर हो जाते हैं तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। एकदम आसान है ये chapter. It this chapter only requires a practice and nothing else. सारे सवालों को सवालों को इतनी बार कर लीजिए कि आपको देखते ही सवालों का आंसर नजर आने लगे। हालांकि इस चैप्टर में थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि सारा डेटा लगभग पास पास में होता है तो आंसर ध्यान रख पाना, लेकिन बहुत सारे कुछ स्टैंडर्ड सवाल भी तो होंगे तो उनके आंसर आप तुरंत निकाल पाएंगे। इस चैप्टर में देखो होता क्या है, सवाल सिंपल है, कैलकुलेशन डिफिकल्ट है। सवाल बहुत सिंपल है, अरे फॉर्मूला यार तीन चार फॉर्मूला, उससे ज्यादा कुछ नहीं है, स्क्वायर रूट निकालने दिया आपको प्रॉपरली आता है तो बस काम खत्म, उसके अलावा कुछ है ही नहीं। तीन चार रटे रटाए फॉर्मूला है, आइंस्टाइन की फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन लगानी है, वही क्या है आइंस्टाइन की photo electric equation, kinetic energy maximum बराबर incident energy minus work function. अब वर्क फंक्शन के फॉर्मूला क्या हो सकता है, एच न्यू नॉट हो सकता है, S C upon lambda naught हो सकता है। इंसिडेंट एनर्जी का फॉर्मूला क्या हो सकता है, एच न्यू हो सकता है, एच न्यू एच सी अपॉन लैम्डा हो सकता है। Kinetic energy maximum half M V square हो सकती है या फिर ईवी नॉट के टर्मिनोलॉजी में जा सकती है। यदि आपसे स्पीड पूछिए तो हाफ एम वी स्क्वायर लिख देना है, यदि आपसे स्टॉपिंग पोटेंशियल पूछ रहा है तो ईवी नॉट के फॉर्म में लिख देना है, और यही इक्वेशंस घूम फिर के बनेंगी और कुछ भी नहीं है। अच्छा, इसके अलावा मैंने इंटेंसिटी को आपको और भी बताया था, पा-, energy per unit time per unit area, तो मैंने आपको बताया था कि भैया इंटेंसिटी जो होती है वो डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, उससे रिलेटेड कोई सवाल बन सकता है। और क्या है इस चैप्टर के अंदर में? कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ प्योरली कैलकुलेशन के सवाल हैं एंड नथिंग एल्स। हाँ, थियरी के जो सवाल बनते हैं वो कॉन्सेप्चुअल बनते हैं, तो उसके लिए आपको थियरी को एक बार गो थ्रू करना पड़ेगा अच्छे से, अंडरलाइन करते हुए चलिए आपके एनसीईआरटी को, भैया कहां पर कौन सा पॉइंट मिल रहा है जो जिस पे सवाल बनाया जा सकता है। ठीक है, क्लियर है। सो इसी के साथ में थियोरेटिकली अपना आज यहां पर dual nature of radiation and matter का चैप्टर कंप्लीट होता है। ठीक है, श्योर है? सो आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात होगी अपनी आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए धन्यवाद।